नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical job update में। दोस्तों मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स और मैसेज आ रहे थे कि सर मारुति सुजुकी का जो पेपर होता है टी डब्ल्यू और सी डब्ल्यू का, उसके उसके जो क्वेश्चन है आपके पास, तो उसका जो एक सर वीडियो बना दीजिए ताकि हमको क्वेश्चंस का पता पड़ जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में उन्हीं क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में जो दोस्तों मैं आपको पूरे पचास क्वेश्चन का डिस्कस करूँगा जो कि आपके लिए आने वाले एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और आपको एक आइडिया भी लग जाएगा किस प्रकार के क्वेश्चन जो है मारुति सुजुकी की तरफ से पूछे जाते हैं। तो इस ये जो पचास क्वेश्चन है इनका पीडीएफ भी जो है मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो इसका पीडीएफ आपको कैसे लेना है और कहाँ से लेना है इसका जो है मैंने आपको आगे वीडियो में बता दूंगा कि आपको इसका पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, जिससे कि आपके जो है क्वेश्चन भी आपको सारे समझ में आ जाएंगे और आपको जो है पीडीएफ का ही पता पड़ जाएगा कि इसका पीडीएफ आपको कैसे लेना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख भी सकते हो, यहाँ पे जो है सारे क्वेश्चन आपके मारुति सुजुकी की तरफ से जो पूछे गए हैं उन्हीं क्वेश्चंस को मैं डिस्कस करूँगा और दूसरे क्वेश्चन से उसको मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं करूँगा। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है उसको भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए अगर कोई जॉब प्राइवेट कंपनी में वैकेंसी निकलती है तो उसका जॉब अपडेट मैं आपको इसी चैनल पर देता हूँ। चाहे तो आप हमारे इस चैनल पर विजिट कर कर के देख सकते हो, मैंने आपको पुराने वीडियोज़ जो देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे उन पचास क्वेश्चन की जो मैंने पीडीएफ बना रखी है उसकी तरफ। तो चलिए अब मैं आपको उस पीडीएफ की तरफ लेकर के चलता हूँ। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे इस सारे पचास क्वेश्चन की तरफ, जिसमें मैं आपको एक एक करके पूरे पचास क्वेश्चन जो है यहाँ पे डिस्कस करूँगा। तो यहाँ पे आपका जो पहला क्वेश्चन है दोस्तों ये है आपका, एक वृत्त के व्यास दे रखा है आपको दो सौ बयासी एम एम, तो उसकी त्रिज्या कितनी होगी। तो आपको पता है जो डायामीटर होता है वो कितना होता है, रेडियस का डबल होता है, यानी कि उसकी त्रिज्या क्या होती है, व्यास की आधी होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका बी बी यहाँ पे आपका सही ऑप्शन हो जाएगा एक सौ इकतालीस एम एम, यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है आपका द वैल्यू ऑफ पाई. तो यहाँ पे आपकी जो पाई की वैल्यू होती है वो होती है तीन पॉइंट चौदह जो यहाँ पे आपके लिए पाई की वैल्यू होती है। अगला क्वेश्चन तो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं यहाँ पे, तो आपका अगला क्वेश्चन है वो है एक इंच बराबर चौबीस पॉइंट पच्चीस पॉइंट चार एम एम दे रखा है। तो यहाँ से आपको वैल्यू पूछिए, तेईस इंच की वैल्यू पूछिए, तो आपको क्या करना है, सिंपल तेईस इंटू गुणा करना है पच्चीस पॉइंट चार का, तो आपको जो यहाँ पे सही आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा पाँच सौ चौरासी पॉइंट दो यहाँ से एम एम आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों ये जो पीडीएफ है इस पीडीएफ को मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा और ये पीडीएफ पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी इसके लिए इसको इसका जो मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा कि ये पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी। तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपको पता पड़ जाएगा कि ये पीडीएफ आपको कहाँ से और कैसे लेनी है। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे हमारा Two point two pound is equal to one K G, यानी कि आपको एक के जी बराबर जो है वो दे रखा है टू पॉइंट टू पाउंड। तो यहाँ पे आपसे वैल्यू पूछिए एक सौ सत्तासी के जी की, वन एट्टी सेवन के जी की जो है यहाँ पे आपसे वैल्यू पूछिए। तो आपको क्या करना है, सिंपल एक सौ सत्तासी इंटू दो पॉइंट दो कर देना है। तो यहाँ से आपको आंसर जो मिलेगा सही वो मिलेगा दोस्तों यहाँ से आपको जो आपका ऑप्शन नंबर बी है चार सौ ग्यारह पॉइंट चार, यहाँ पे आपको इसका सही आंसर मिल जाएगा। अब बात करेंगे आपके अगले क्वेश्चन की। तो यहाँ पे हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच। तो बावन फीट बराबर कितने मीटर हो जाएगा? तो यहाँ पे आपका जो बावन फीट जो होता है वो पंद्रह पॉइंट चार आठ चार नौ छः के मीटर के बराबर होता है। तो ये सिंपल कन्वर्ट कन्वर्ट करने वाला क्वेश्चन, तो आपको कन्वर्ट करना आना चाहिए। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो हमारा यहाँ पे अगला क्वेश्चन है एक जीरो जीरो चार नौ तीन तीन सेंटीमीटर जो, जो सेंटीमीटर में जो दे रखा है ये मीटर में किसके बराबर होगा? तो ये जो आपका मीटर में होगा दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सौ गुन पचास पॉइंट तैंतीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी के बराबर हो जाएगा अगर आप इसको सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करोगे तो। अगला क्वेश्चन आता है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सिंपल आपको चार सौ छब्बीस और गुणा करना है आपका सोलह सौ चौदह से। तो जब आप इसको गुणा करोगे तो यहाँ से आपको जो सही आंसर मिल जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे आपको सही आंसर मिल जाएगा और छः लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ चौंसठ इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, तो अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा we are able to see stars twinkle, हमें हम सितार सितारों को ट्विंकल करने में देख दे, देखने में सक्षम है। तो ये जो होता है आपका प्रकाश के अपवर्तन के कारण जो है हम यहाँ पे इनको जो आपके तारे जो दिखते हैं वो आपको चमकते हुए दिखते हैं, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा option number A due to refraction of light. तो यहाँ पे इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो है रस्टिंग ऑफ आयरन, यानी कि लोहे का जंग लगना एक कारण है। तो ये किसकी वजह से होता है? रासायनिक गतिविधि यानी केमिकल एक्टिविटी की वजह से जो यहाँ पे आपका लोहे के ऊपर जंग लगता है। तो इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा option number B chemical activity. अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा speed of sound is maximum, तो यानी कि ध्वनि की गति मैक्सिमम है। तो सबसे ज़्यादा स्पीड होती है ध्वनि की वो स्टील के अंदर जो है सबसे ज़्यादा होती है। तो यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो what is the temperature of normal human being, तो हमारे एक सामान्य जो मानव होता है उसका जो तापमान होता है वो होता है छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह। तो green aquatic plant found in ponds rivers are called, यानी कि नदियों तालाबों में पाया जाने वाला हरा जलीय पौधे को हम क्या कहते हैं? तो उसको ऑप्शन नंबर सी यानी कि यहाँ पे हम शैवाल कहते हैं। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन की तरफ बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन होता है which of the following is metal. तो यहाँ पे आपका ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और वो दोनों तो गैसें होगी और ये वाटर जो एक लिक्विड हो गया, तो यहाँ आपका मेटल एक ही बचता है, ये मरकरी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा मरकरी। तो यहाँ पे आपका मरकरी जो है क्या एक मेटल है। दोस्तों ये मैं आपको बता दूं कि इसमें जो पहले बीस क्वेश्चन है वो नॉन टेक्निकल है, बात की जो तीस क्वेश्चन है वो टेक्निकल पार्ट होगा। तो अभी हम यहाँ पे नॉन टेक्निकल के क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं अभी। तो आपका अगला क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर चौदह। तो यहाँ पे आपको एक सीरीज़ दी हुई है, इसको कंप्लीट करना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख भी सकते हो। तो यहाँ पे आप इस सीरीज़ में देखोगे तो पहले सात आठ नौ और तो अब क्या आना चाहिए आपका, अब दस दस आना चाहिए। वैसे यहाँ पे देखें तो दस ग्यारह बारह और तेरह आना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पे उससे पहले क्या आएगा, अब इस सीरीज़ के अकॉर्डिंग देखें तो सात आठ और नौ के बाद अब क्या आएगा हमारा दस। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दस, दस सही हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सीरीज बन रही है एक छोड़ के एक, मीन्स यहाँ पे सात आठ नौ और अब दस जो आएगा वही हमारा अगला सीरीज़ में आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, दस आंसर हो जाएगा। तो अब बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, हिंदी भाषा में कुल कितने व्यंजन होते हैं, यानी कि how many consonants are there in Hindi language. तो हिंदी लैंग्वेज के अंदर जो है टोटल तैंतीस क्वेश्चन, तैंतीस जो है यहाँ पे कॉन्सोनेंट होते हैं, यानी कि व्यंजन होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पे, तो अगला क्वेश्चन है हमारा L C D stands for. तो एल सी डी का मतलब होता है हमारा लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। तो यहाँ पे आपको इसकी फुल फॉर्म मिल जाएगी, वो मिल जाएगी क्वेश्चन आंसर नंबर बी में, यानी कि जो आपका ऑप्शन नंबर बी है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, ये जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे अगला क्वेश्चन। तो हमारा अगला क्वेश्चन है the largest ocean in the world, यानी कि हमारे जो पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा जो महासागर है वो कौन सा महासागर है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर सी है प्रशांत महासागर, ये हमारा पूरे वर्ल्ड में जो है सबसे बड़ा महासागर है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, what is the biggest planet in our solar system. जो हमारा सोलर सिस्टम है इसमें सबसे बड़ा जो प्लानेट है वो कौन सा है, तो इसमें ऑप्शन नंबर हो जाएगा जुपिटर, यानी कि बृहस्पति जो है हमारा वो सबसे बड़ा यहाँ पे ग्रह है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सबसे बिगेस्ट प्लानेट जो हो जाएगा वो जुपिटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा chemical name of salt is, यानी कि जो हमारा नमक होता है खाने का उसका जो केमिकल नेम यानी कि रासायनिक नाम जो है वो क्या है। तो इसका रासायनिक नाम है वो है सोडियम क्लोराइड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पे आपका सोडियम क्लोराइड आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो आपसे जो क्वेश्चन पूछे हुए सारे आपको वन लाइनर क्वेश्चन पूछे हुए, आपको जो डायरेक्ट यहाँ पे आंसर टिक करना है, इनके पीछे कोई रीज़न नहीं है। अगर आपने इनको पहले पढ़ रखा है तो आप जो इनका सीधा आंसर को टिक कर दोगे। तो ऐसे ही अब हमारा अगला क्वेश्चन जो आता है वो अगला क्वेश्चन है हमारा लुक एट द सीरीज़. तो यहाँ पे आपको एक सीरीज़ दी हुई है, इस सीरीज़ को आपको कंप्लीट करना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो पहले आठ दिया हुआ है, फिर आठ दिया हुआ है, एक छोड़ के एक बार आपको कंटिन्यू आठ दे रहा है। तो यहाँ पे भी अब आठ आ गए, तो अब यहाँ पे देखते हैं सेकंड। तो यहाँ पे इस बाईस में कितने जोड़ रखे हैं, प्लस सिक्स कर रखे हैं।
उसके बाद यहाँ पे आप अट्ठाईस में आपको क्या करना है, प्लस सिक्स करना है। तो यहाँ पे अट्ठाईस में आप प्लस सिक्स करोगे तो यहाँ पे आपका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, thirty six, sorry option number C thirty four जो है यहाँ पे आपका आंसर बन जाएगा। और यहाँ पे आठ को जो है थर्टी सिक्स थर्टी फोर के बाद वापस आठ आ जाएगा। तो यहाँ पे आपकी ये जो सीरीज चल रही है तो इस प्रकार आपको ये सीरीज को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आपका आंसर जो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी थर्टी फोर यानी कि चौंतीस। तो यहाँ पे दोस्तों हमारे नॉन टेक्निकल के पूरे बीस क्वेश्चन हो गए। अब बात करेंगे हम यहाँ पे टेक्निकल क्वेश्चंस की। तो यहाँ पे आपका जो पहला क्वेश्चन आता है वो होता है विच इज़ द स्मॉलेस्ट, यानी कि इनमें से सबसे छोटा कौन सा है, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन या एटम। तो हमारा जो सबसे छोटा होता है, इसमें सबसे जो छोटा होता है वो होता है हमारा इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या होता है हमारे किसी भी एटम के जो एटम जो वो होता है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बनते हैं, और इलेक्ट्रॉन जो हमारे बाहरी कक्षा में चक्कर लगाते हैं सबसे कम मात्रा में क्या होता है, सबसे छोटा होता है वो इलेक्ट्रॉन होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही हो जाएगा। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है हमारा tube lamp choke is the best example of. तो हमारा ट्यूब लैम्प का जो चोक है वो सबसे अच्छा उदाहरण किसका है? तो जैसा कि आपको पता है कि इस ये जो हमारा होगा तो ये इसमें हमारा जो स्टैटिकली इंड्यूस ईएमएफ यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है ये इसका सही आंसर हो जाएगा। स्टैटिकली इंड्यूस ईएमएफ जो है इसका ट्यूब लैम्प चोक का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा which one mathematical expression is not correct according to Ohm's law. तो यहाँ पे आप कौन सा गणितीय अभिव्यंग ओम के नियम का अनुसार सही नहीं है? तो यहाँ पे जो ओम के अनुसार ओम के नियम का जो ओम का नियम है वो कौन सा फॉर्मूला नहीं है? तो यहाँ पे आपको पता होगा कि डब्ल्यू पावर बराबर पी बराबर आई स्क्वायर आर होता है। वैसे ही रेजिस्टेंस अगर दो सीरीज़ में लगे तो आर वन आर टू होता है, या फिर वी बराबर आई इंटू आर, यहाँ पे प्लस का साइन नहीं है, यहाँ पे आपका वी जो है आई इंटू आर है, तो यहाँ पे इसको प्लस नहीं हो वहाँ पे गुणा है, तो गलती से टाइप हो गया। तो, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी भी आपका मैच कर रहा है, सी भी कर रहा है और बी भी कर रहा है। तो यहाँ पे जो आपका नहीं कर रहा ओम के नियम से, तो ये हो जाएगा आई बराबर वी प्लस आर, तो जबकि ये नहीं होता आपका ओम के नियम के अनुसार आई बराबर वी बटा आर होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है आपका गलत है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे हम, तो अगला क्वेश्चन आता है हमारे लिए क्वेश्चन नंबर चौ, चौ, चौबीस। दोस्तों अगले क्वेश्चन से बात करने से पहले यहाँ पे जो हम ये टेक्निकल क्वेश्चन का डिस्कस कर रहे हैं, ये इलेक्ट्रिकल वालों के लिए जो इलेक्ट्रिशियन जिनकी ट्रेड थी उनके लिए जो हम यहाँ पे बात मैं इस क्वेश्चन में इस वीडियो में बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर चौबीस। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस हो जाएगा आपका source of EMF is required in order to, यानी ईएमएफ का एक सोर्स आवश्यक है। तो ईएमएफ आपका सोर्स के रूप में क्या आवश्यक है? तो हम क्या हम जानते हैं कि जब भी हम किसी इलेक्ट्रॉन को फ्लो करवाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या सोर्स की आवश्यकता होती है। तो इसमें हम लिख देंगे आपका जो इसमें सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, get the electrons into motion, यानी कि इलेक्ट्रॉनों की गति, इलेक्ट्रॉनों को गति में लाना, यानी कि इलेक्ट्रॉनों को फ्लो करवाने के लिए हमको किसकी सोर्स की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा चौबीस ओम एंड आठ ओम के जो रजिस्टर है ये हमारे पैरेलल में कनेक्टेड, यानी कि समांतर श्रेणी में, समांतर में आपके ये कनेक्टेड है। तो अब इनका जो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस है वो कैसे होगा, तो जब दो रेसिस्टेंस आपके समांतर में कनेक्ट होते हैं तो उसको डायरेक्ट ज्ञात कर लेते हैं, जिसका सीधा सा फॉर्मूला होता है R one R two upon R one plus R two. तो आपको जो है यहाँ पे आर वन की वैल्यू भी दे रखी है, are to की वैल्यू भी दे रखी है, और आपको इस फॉर्मूले में जो वैल्यू रख के जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आपके सामने इसका सिंपल सा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए छः ओम, यहाँ पे इसका आपको सही आंसर मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा, arc heating occurs when the air between electrode of opposite polarity, यानी कि आर्क हीटिंग होता है जब हवा इलेक्ट्रोडों के बीच विपरीत पोलैरिटी। तो यहाँ पे जब आयोनाइज हो जाती है तो यहाँ पे क्या हो जाता है, हमारे आर्क हीटिंग हो जाती है। तो यहाँ पे इसके लिए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है इसके लिए सही हो जाएगा, आयोनाइज यानी कि आयनीकरण। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन होता है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है हमारा, in the case of pure metallic conductor the resistance is, यानी कि शुद्ध धातु के मामले में तार का प्रतिरोध जो है वो कितना होता है। तो यहाँ पे आपको एक फॉर्मूला पता होगा, आर बराबर रो एल अपॉन ए। आपको इस फॉर्मूले से सिंपल निकालना है, तो यहाँ से आपको इसका आंसर जो मिलेगा वो मिल जाएगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपको सही हो जाएगा। तो दोस्तों अब मैं आपको ये बता दूँ बता देता हूँ कि ये जो पीडीएफ है ये आपको इसी वीडियो कमेंट सेक्शन में जब आप जाओगे तो मैंने वहाँ पे कमेंट में जो इसका लिंक दिया हुआ है, तो आप उस इसी वीडियो कमेंट सेक्शन में जा कर के इस इस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप अपने पास रख सकते हो, आप या फिर आप इसको सो इन क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हो। इसका लिंक जो है आपको कमेंट सेक्शन में मिलेगा, आप कमेंट में जा कर के चेक करिए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने इस पीडीएफ का लिंक नहीं दिया हुआ है, मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो दोस्तों अब अगले अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, the temperature coefficient is represented in the form of. तो यहाँ पे आपका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट का जो दोस्तों उसका यहाँ पे यूनिट होती है टेम्परेचर कोफिशिएंट की, वो होती है ओम पर ओम डिग्री सेंटीग्रेड, ये आपकी यूनिट होती है, या फिर हम इसको लिख सकते हैं पर डिग्री सेंटीग्रेड भी इसकी ओ यूनिट होती है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ohm upon ohm पर डिग्री सेंटीग्रेड, यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो अगला क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ट्वेंटी नाइन, यानी कि what is the periodic time, यानी कि आपसे यहाँ पे टाइम पीरियड पूछा हुआ है of an oscillation of fifty hertz, यानी कि यहाँ पे आपको फ्रीक्वेंसी दी हुई है पचास हर्ट्स, इसके लिए यहाँ पे आपको टाइम पीरियड पूछा हुआ है। तो टाइम पीरियड होता है आपका एक बटे पचास, एक एक बटा फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक बटा पचास करोगे, और जो आपकी जो फ्रीक्वेंसी आएगी वो हर्ट्स में आएगी, तो आपको उसको क्या करना है, फिर आपको मिली जो आपका टाइम पीरियड आएगा वो सेकेंड में आएगा, तो आपको वापस उसको मिली सेकेंड में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पे आपको जो टाइम पीरियड आएगा zero point zero two second आएगा, सेकेंड के अंदर क्या आएगा, zero point zero two second आएगा, सेकेंड ये यहाँ पे सेकेंड में आएगा। तो जब आप इसको मिली सेकेंड में कन्वर्ट करोगे तो आपका जो सही आंसर मिलेगा यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टी बराबर बीस मिली सेकेंड यहाँ पे आपको सही ऑप्शन मिल जाएगा।
अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा अगला क्वेश्चन होता है क्वेश्चन नंबर तीस। ये भी आपका वही फ्रीक्वेंसी, अब यहाँ पे आपको फ्रीक्वेंसी दी हुई है, टाइम पीरियड पूछा हुआ है। तो जब आप इसमें टाइम पीरियड निकालोगे तो टाइम पीरियड हो जाएगा आपका एक बटा पचास, यानी एक बटा फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ पे जब आप एक बटा दो हज़ार करोगे तो यहाँ पे आपको टाइम पीरियड मिल जाएगा सेकंड के अंदर। और जब आप उसको क्या करोगे, मिली सेकंड के अंदर कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी यानी कि पॉइंट पाँच जो है यहाँ पे आपको मिली सेकंड सही आंसर मिल जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर इकतीस, अ शॉर्ट सर्किट हैज़, एक शॉर्ट सर्किट में जैसे कि यहाँ पे आपके दो पॉइंट है, जब ये शॉर्ट सर्किट हो गए तो इसमें क्या हो गया आपका करंट फ्लो कर जाएगी, यानी कि इसमें करंट मैक्सिमम फ्लो करेगी, यानी कि आपका जो है रेसिस्टेंस जो है वो क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि जीरो रेसिस्टेंस यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा because of the choke the power factor of the tube lamp circuit. तो यानी कि आप जो ट्यूब लाइट के अंदर जो आप चोक लगाते हो, चोक जो आपकी इंडक्टिव नेचर की होती है, यानी कि आपकी जो जो, जो वाइंडिंग होती है वो आपकी कुंडली होती है, तो कुंडली की वजह से क्या होता है आपका जो पावर फैक्टर होता है वो लेग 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 लेगिंग टाइप का होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि और लेगिंग जो है यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बत्तीस का। अगला क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर तैंतीस। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस की बात करते हैं, a person received electric shock and a unconscious we can offer him to drink. तो एक जब एक व्यक्ति जब बिजली का झटका प्राप्त करता है तो और बेहोश है, हम उसे पीने के लिए पेशकश करते हैं। तो यहाँ पे जो है हम इसको जब कोई आदमी बिजली का झटका लगता है तो उसको हम कुछ भी पीने के लिए नहीं देते, जबकि हम उसको अपनी सांस दे करके उसको जो है उसमें अपनी सांस दे करके उसको सांस देते हैं या फिर कुछ उसका फर्स्ट एड के थ्रू उसका उपचार करते हैं जो हमसे होता है। तो इस हम उसको पानी पीने के लिए नहीं देते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नथिंग, यानी कुछ नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, the quantum of electric current which may give painful electric shock. तो यहाँ पे जो है आपको जो बिजली की वो उस करंट की उस वैल्यू का मान बताना है जिस पे कि आपको यहाँ पे करंट का झटका महसूस हो सकता है। वैसे तो दोस्तों यहाँ पे करंट की कुछ बहुत सारी अलग अलग रेंज होती है, जैसे कि एक मिली एम्पियर मिली एम्पियर पे जो है यहाँ पे आपको हल्का सा जो है यहाँ पे झटका महसूस होता है। वैसे बात करें तो यहाँ पे फिर एक से लेकर के जो पाँच मिली एम्पियर होती है जिससे आपके थोड़ा झट ज़्यादा झटका होता है, और पाँच से लेकर के यहाँ पे आपकी पच्चीस मिली एम्पियर पे आपको बेहोश हो सकता है, और पचास मिली एम्पियर से यहाँ पे जो है आदमी मर सकता है। तो यहाँ पे कुछ अलग अलग रेंज होती है, लेकिन यहाँ पे आपसे जो पूछा हुआ है जिसपे कि इंसान बस एक दर्दनाक बिजली का झटका महसूस कर सकता है, तो यहाँ पे उसके लिए आपका जो आंसर हो जाएगा वो तीन मिली एम्पियर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। यानी क्वेश्चन नंबर चौंतीस का जो है आपका तीन मिली एम्पियर करंट पे जो है आप आदमी को एक अपना दर्दनाक बिजली का झटका लग सकता है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसके लिए। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर पैंतीस। क्वेश्चन नंबर पैंतीस जो है यहाँ पे आपका मेरे को लगता है क्वेश्चन गलत है, तो इसका आंसर मेरे को भी नहीं पता है, क्योंकि जब आप मेगा ओम को कन्वर्ट करोगे तो यहाँ पे जो इन्होंने पीछे यूनिट दे रखी है एच एम, ये आपकी कोई कन्वर्ट करने की कोई यूनिट नहीं होती है, तो मेरे को इसका आंसर सही पता भी नहीं है और मेरे हिसाब से क्वेश्चन गलत है। अगर आपको पता हो तो आप इसको सही कर सकते हो।
उसके बाद बात करेंगे दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर छत्तीस, जिसमें होता है द यूनिट ऑफ करंट, यानी कि आपको यहाँ पे करंट की यूनिट पूछे तो करंट की यूनिट जो होती है होती है एम्पियर। तो इसका सही ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एम्पियर यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन है हमारा द पोटेंशियल डिफरेंस रिक्वायर्ड, यानी कि आपको पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वी पूछा हुआ है to pass a current of zero point two ampere, यानी कि यहाँ पे आपको आई की वैल्यू दे रखी है जीरो पॉइंट टू एम्पियर। वैसे यहाँ पे अ वायर ऑफ रेसिस्टेंस, यानी कि यहाँ पे आपको are they रखा है बीस ओम, यहाँ पे वोट नहीं है दोस्तों, यहाँ पे ओम है वोट की जगह। तो यहाँ पे वी पूछा हो तो सिंपल सा आपको पता है वी बराबर आई इंटू आर, ओम का नियम लगाना है और इस ओम के नियम के अनुसार जो है यहाँ पे आपको सही आंसर मिल जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपको चार वोल्ट जो है यहाँ पे आपको सही आंसर मिल जाएगा। जब आप बीस इंटू जीरो पॉइंट टू करोगे तो चार वोल्ट यहाँ पे आपको सही आंसर मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन है हमारा जूल पर कूलाम is same. तो यहाँ पे आपको पता है कि जो हमारा वोल्टेज होता है तो वोल्टेज को जो हम क्या लिखते हैं, जो हमारा वोल्टेज होता है तो उसको हम लिखते हैं डब्ल्यू बाई क्यू। तो डब्ल्यू किसकी यूनिट होती है, जूल, वर्क को हम जूल में मेज़र करते हैं, और जो हमारा कूलाम होता है ये चार्ज की यूनिट होती होती है, क्यू की होती है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा जो जूल बटा कूलाम हो जाएगा, ये वोल्ट का यहाँ पे यूनिट होती है, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन क्वेश्चन के लिए सही हो जाएगा इसका आंसर। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर उनचालीस, द यूनिट ऑफ रेसिस्टिविटी. तो आपको पता है रेसिस्टिविटी रो आर बराबर होता है रो एल बाई ए। तो यहाँ पे आपको रेसिस्टिविटी की यूनिट पूछी हुई है, तो यहाँ पे आपको जो रेसिस्टिविटी की यूनिट हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, ओम, यहाँ पे इसकी सही यूनिट हो जाएगी रेसिस्टिविटी की। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन के लिए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा टू रेसिस्टेंस ऑफ हंड्रेड। यहाँ पे दोस्तों जहाँ पे वोट दिख रहा है ना, ये वोट नहीं है एक्चुअल में, यहाँ पे ओम का साइन है। Two resistance of hundred watt and zero ohm. तो यहाँ पे आपको दो रेसिस्टेंस दे रखे हैं, एक आर वन की वैल्यू तो दे रखी है यहाँ पे आपको हंड्रेड ओम, और are to की वैल्यू जो दे रखी है वो दे रखी है जीरो ओम, और the they are connected in parallel, और ये जो है समांतर में कनेक्टेड है आपके। तो जब समांतर में मैंने अभी आपको पहले ही बताया था, जब दो रेसिस्टेंस समांतर में कनेक्ट होते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है, वो होता है R one R two upon R one plus R two. तो जब यहाँ पे आप सोल्व करोगे तो सौ इंटू जीरो अपॉन सौ प्लस जीरो, तो ये आपका आपका क्या है जीरो बटा सौ, तो यानी कि यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा जीरो, यानी कि जीरो जीरो ओम जो है यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन के लिए वो सही हो जाएगा। अब बात करेंगे दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की, तो है क्वेश्चन नंबर इकतालीस। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस में आपको फिर से फ्रीक्वेंसी पूछी और टाइम पीरियड जो है आपको इस बार अब मिली सेकेंड में जो है यहाँ पे आपको टाइम पीरियड दे रखा है। तो फ्रीक्वेंसी बराबर आपको पता है कि वन बटा टाइम पीरियड टाइम पीरियड होता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक बटा दो मिली सेकेंड रख देना है। तो आपको जो फ्रीक्वेंसी आएगी वो आपकी में उसमें आएगी। तो जब आप उस फ्रीक्वेंसी को जब आप हर्ट्स में कन्वर्ट करोगे जो आपकी फ्रीक्वेंसी आएगी, तो यहाँ पे आपको जो इस पहले जो टाइम दे रखा है इस टाइम को आपको सेकंड में कन्वर्ट कर लेना है, और सेकंड में कन्वर्ट करने के बाद जब आप फिर इसकी फ्रीक्वेंसी निकालोगे तो यहाँ पे आपको सही आंसर जो मिल जाएगा 500 हर्ट्स जो यहाँ पे आपको सही ऑप्शन मिल जाएगा, आंसर ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों यहाँ पे हमारा, a moving coil volt meter reads 10 volt AC, how big is the effective value effective voltage. तो यहाँ पे आपको क्या पूछा है, एक गतिशील कोइल वोल्ट मीटर, यानी आपका मूविंग कोइल वोल्ट मीटर दे रखा है जो कि आपका 10 वोल्ट एम्पियर करंट दिखाता है, कितना बड़ा प्रभावी, यानी कि आपको प्रभावी का मतलब होता है आर एम एस वैल्यू जो है यहाँ पे आपसे पूछी हुई है, तो यहाँ पे आर एम एस वैल्यू कितनी होगी उसकी, तो इसके लिए जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हायर। तो इस यहाँ पे इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बयालीस के लिए। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन है हमारा, a lead acid cell is rechargeable because, या आपका जो लेड एसिड सेल होता है वह रिचार्जेबल होता है, यानी कि उसको हम बार बार चार्ज कर सकते हैं, तो इस ये कौन सी प्रॉपर्टी की वजह से होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है यानी केमिकल रिएक्शन is reversible, यानी कि रासायनिक प्रक्रिया प्रतिवर्ती है, तो इस प्रॉपर्टी की वजह से जो है हमारा जो एक लेड एसिड सेल सेल है वो क्या होता है, रिचार्जेबल होता है। तो यहाँ पे इसके लिए ऑप्शन नंबर सी जो है सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर चौवालीस, the nickel iron cell is, जो हमारा निकिल आयरन सेल होता है ये क्या होता है, एक सेकेंडरी सेल हो, सेकेंडरी सेल होता है, प्लस साथ में जो है क्या होता है वेट, यानी वेट से वेट यानी कि आपका गीला जो है माध्यमिक सेल होता है, तो इसके लिए ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, अब वेट सेकेंडरी सेल। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा द टेम्परेरी मैग्नेटिक मटेरियल, तो यानी कि जो आपका अस्थायी चुंबकीय सामग्री जो है वो इन चारों में से बात करें तो silicon steel, carbon steel, tool steel या हार्ड स्टील, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर होगा इन ऑप्शंस के हिसाब से, तो यहाँ पे आपका सिलिकॉन स्टील जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, जो आपका टेम्परेरी मैग्नेटिक मटेरियल है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर छियालीस, इसमें पूछा हुआ है आपसे a material that can be magnetise only a very slightly is called, यानी कि हिंदी में बोलते हैं तो मटेरियल जो केवल थोड़ा ही चुंबकीय किया जाता है उसे कहा उससे कहा जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, फेरोमैग्नेटिक, यानी कि लोह चुंबकीय, जिसमें कि आपको बहुत हल्का हल्का सा मैग्नेटिक फील्ड जो मैग्नेटिक किया जाता है उसको हल्का सा, जिसमें कि वो मैग्नेटाइज हो जाता है, तो वो जो होता है ये हमारा सबसे अच्छा मैग्नेट होता है और ये होती है हमारी फेरोमैग्नेट, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा आंसर। अब बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन की, तो क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा what is the unit and symbol of current. तो आपको सिंपल सा पता है कि करंट की यूनिट करंट की यूनिट क्या होती है, एम्पियर होती है, और इसको हम काहे से डिनोट करते हैं, ए से डिनोट करते हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा यहाँ पे Tube lamp is switched on there is some vibrating sound for choke due to, यानी कि जो आपकी एक ट्यूब लाइट ऑन होने पर जो वाइब्रेटिंग ध्वनि सुनाई देती है उसका क्या कारण है। तो यहाँ पे जो आपको जब आप ट्यूब लाइट को ऑन करते हो तो यहाँ पे आपको एक वाइब्रेशन की ध्वनि सुनाई देती होगी, तो उसका कारण है दोस्तों यहाँ पे जो आपके चोक के कनेक्शन है उनकी वो जो चोक के कनेक्शन क्या होते हैं लूज़ होते हैं, तो उसकी वजह से जो है यहाँ पे आपको उसमें साउंड सुनाई देता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अड़तालीस के लिए। अगला क्वेश्चन होता है हमारा क्वेश्चन नंबर उनपचास। तो इस क्वेश्चन नंबर उनपचास है the two basic type of signals are analogue and digital, यानी कि संकेतों के बुनियादी प्रकार एनालॉग और क्या है डिजिटल। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा आपका डिजिटल। दो तरह के यहाँ पे आपके सिग्नल होते हैं, एनालॉग सिग्नल और डिजिटल सिग्नल। तो अगला बात करेंगे यहाँ पे जो आपका आखिरी क्वेश्चन है इस पीडीएफ का, वो है क्वेश्चन नंबर पचास, the lamp choke is the best example of. ये क्वेश्चन आपका दोबारा रिपीट हो गया है, तो इसका जो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि स्टैटिकल इंड्यूस ईएमएफ जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैंने आपसे जो आपके Maruti Suzuki TW paper के लिए जो आए हुए थे, ये मैंने आपसे पचास क्वेश्चन जो है इस वीडियो में डिस्कस किए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो आपके जो भी फ्रेंड फ्रेंड है वो अगर मारुति सुजुकी का टी डब्ल्यू का पेपर देने जा रहे हैं तो उनको भी इन क्वेश्चन से पता पड़ जाए कि आपको किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो को जो है हम अपने फेसबुक और व्हाट्सअप ग्रुप में भी शेयर करना है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को इस पेपर के बारे में पता पड़ जाए। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हो, और आप जो गवर्नमेंट जॉब और लेटेस्ट प्राइवेट कंपनी की जॉब पाना चाहते हो तो भी आप हमारे इसी चैनल से जुड़ सकते हो। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।